नमस्कार, prime tv पर श्वेता के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम Shakhsiyat, जिसमें हमने पिछले एपिसोड में बात की थी रीता बहुगुणा जोशी जी से। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है आप पार्टी से Rajya Sabha सांसद और यूपी प्रभारी sanjay singh. आज उनसे ही जानेंगे कि आज तक का उनका सफर कैसा रहा। तो आइए सीधे बात करते हैं sanjay singh जी से। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में कि आज आपने अपना टाइम निकाल के आप हमारे शो के लिए शोभा बढ़ाने के लिए आए हैं। सर,
सबसे पहले मैं आपके prime tv के दर्शकों को नमस्कार करूंगा और आपको नमस्कार, आपका धन्यवाद कि आपने मुझे बुलाया अपने कार्यक्रम में।
सर, हम आज अपने Shakhsiyat प्रोग्राम में हम जो बात करते हैं, हम जानना चाहेंगे कि आपका आज तक का सफ़र कैसा रहा, मतलब आज तक की आपकी जो भी जर्नी है वो कैसे रही। तो सबसे पहले हम रुख करेंगे आपके बचपन की तरफ कि आपका बचपन कैसा था, आपकी क्या से एजुकेशन हुई और किस तरीके की स्कूलिंग आपने शिक्षा ग्रहण की।
देखिए, मैंने मैं सुल्तानपुर का रहने वाला हूँ। लखनऊ से 135 किलोमीटर की दूरी पे है मेरा शहर।
जी।
और मेरे पिताजी टीचर थे, माताजी भी हमारी टीचर थी।
जी।
आ, मैं शुरुआती पाँचवीं तक पढ़ाई किया मैंने शिशु मंदिर में।
जी।
उसके बाद की पढ़ाई मेरी महात्मा गांधी इंटर कॉलेज है वहाँ पर हुई। उसके बाद मैं उड़ीसा में माइनिंग इंजीनियरिंग की मैंने माइनिंग इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया उड़ीसा से।
जी।
और फिर पढ़ाई लिखाई करने के बाद जब वापस आया तो माँ बाप की, घर वालों की इच्छा थी कि मैं नौकरी करूं।
जी।
लेकिन नौकरी ना करके मैंने फिर एक संस्था बनाई और उसमें मैंने काम शुरू किया आज़ाद समाज सेवा समिति के नाम से।
जी।
और उस संस्था में ब्लड डोनेशन का काम, हॉस्पिटल में जो मरीज भर्ती रहते थे उनकी सेवा का काम, और गर्मियों में प्याऊ चलाने का काम, ठंडियों में रजाई वितरण और अलाव जलाने का काम, ऐसे तमाम सेवा के कार्य उस संस्था के माध्यम से हम लोगों ने शुरू किया। और ख़ास तौर से जो ये गोमती सफाई का रेगुलर अभियान हम लोगों ने चलाया, हर सप्ताह के जो रविवार होते थे वहाँ पे हम लोग जाते थे और जो वहाँ कचरा और गंदगी होती थी उसको सफाई करने का काम, ये सारा कुछ सफ़र शुरू हुआ। और फिर धीरे धीरे पिताजी माताजी सारे लोगों को ये लगा कि नहीं ठीक काम कर रहा है, तो उन्होंने फिर सपोर्ट किया। और उसके बाद फिर मैंने रेडी पटरी वालों का संगठन बनाया और करीब 16 साल तक फुटपाथ के लोगों के लिए मैंने काम किया, जो जिनको रोज़ लाठियों से पीट के भगा दिया जाता था, जिनसे पुलिस वाले लोग रिश्वत मांगते थे, पैसे मांगते थे, तो ऐसे लोगों की लड़ाई मैंने लड़ी 16 साल तक, उसके लिए काम किया।
जी।
उसके बाद फिर समाजवादी नेता थे आदरणीय रघु ठाकुर जी, उनके साथ मिलकर काम किया। NAPM एक संगठन था, National Alliance for People's Movement, उसमें मैंने मेधा पाटकर जी और डॉक्टर संदीप पांडे जी के साथ काम किया। और वहीं से फिर मुलाकात arvind kejriwal जी से हुई। उनका एक राइट टू इंफॉर्मेशन का एक आंदोलन चल रहा था, घूस का घूसा अभियान, और उसमें arvind kejriwal जी से मुलाकात हुई। आ, उसमें फिर जितने भी कई काम ऐसे हुए सुल्तानपुर में जो मैंने आरटीआई के एप्लीकेशन लगा के बहुत जल्दी वहाँ पे करवाया। आ, मुझे याद है कि उस ज़माने में पंद्रह दिन का अभियान था, तीन फ्रंट पेज की खबरें सुल्तानपुर से बनी थी जो जल्दी जल्दी हमने काम कराया था। उससे फिर अरविंद जी से रिश्ता बन गया और हमारा एक आंदोलन हुआ था जिसमें मेरी गिरफ्तारी हुई थी। आ, मैं जेल में गया था रेडी पटरी वालों के आंदोलन में, उसमें फिर केजरीवाल जी आए थे। आ, उसके बाद फिर अन्ना जी का आंदोलन शुरू हुआ। अन्ना जी के आंदोलन में मैं सुल्तानपुर और रायबरेली में काम देखता था, अमेठी में काम देखता था। उसके बाद उन्होंने दिल्ली बुला लिया मुझे केजरीवाल साहब ने, और रामलीला के मैदान का वो दृश्य मुझे आज भी याद है जब उन्होंने मुझसे कहा कि आपको इस मंच का संचालन करना होगा। तो मुझे लगा कि सामने एक लाख लोग खड़े हैं, मैं इस मंच का संचालन कैसे कर पाऊंगा। फिलहाल वहाँ से फिर एक शुरुआत हुई और तब से लेके आज तक अन्ना जी के आंदोलन के बाद जब ये पार्टी बनी तो शुरुआत से ही हम लोग फिर पार्टी में काम कर रहे हैं। और तीन इलेक्शन हुए दिल्ली में, तेरह, पंद्रह और बीस का, उसमें मुझे केजरीवाल साहब ने इलेक्शन का इंचार्ज बनाया, फिर पंजाब का इंचार्ज बनाया और अभी यूपी का इंचार्ज उन्होंने बनाया है। जो सबसे अच्छी बात ये रही कि एक कार्यकर्ता के तौर पे मैंने हमेशा काम किया संगठन का, पार्टी का, और साथियों का बहुत प्यार मिला, बहुत संगठन का प्यार मिला। उसी के दम पे आज तक काम कर रहा हूँ। और पार्लियामेंट में भी तीन साढ़े तीन साल का जो समय मिला है उसमें भी अपनी भूमिका मैंने जितना हो सकता था, वो चाहे किसानों का मुद्दा हो, मजदूर का मुद्दा हो, कर्मचारियों का मुद्दा हो, शिक्षा मित्रों का मुद्दा हो, तमाम मुद्दों को मैंने पार्लियामेंट के जरिए उठाने का काम किया। तो कुल मिला के बचपन से लेके आज तक का सफ़र अगर आप पूछेंगी तो ये रहा। आ, संस्था में मुझे अड़तालीस बार रक्तदान करने का भी सौभाग्य मिला है। मैं अड़तालीस टाइम्स का ब्लड डोनर हूँ।
जितने भी राष्ट्रीय आपदा हुए, गुजरात में जब कच्छ में भूकंप आया भुज का, वहाँ भी अपनी टीम को लेके मैं गया था। उत्तराखंड में भी गया था, जम्मू कश्मीर में भी गया था, नेपाल का जब हुई, नेपाल की त्रासदी हुई उसमें भी गया था। तो इस तरह की जो राष्ट्रीय आपदाएं हुई उसमें भी मैंने अपने साथियों के साथ जाके काम किया।
जी।
तो सुनामी जब आई थी तमिलनाडु की, मुझे याद है, वहाँ भी हम लोग गए थे और वहाँ भी काम किया था।
अच्छा संजय जी, आप ये स्टार्टिंग से ही आप ऐसे सोशल एक्टिविस्ट काफ़ी एक्टिव रहे हैं इसके लिए, तो इसके लिए आपको आ, मतलब किसने प्रेरित किया? मतलब घर से आपका था या आपका माइंडसेट पहले से था, आपने कुछ सोच रखा था कि मैं इस तरीके की एक्टिविटीज़ करूँगा?
देखिए, हर माँ बाप और हर परिवार के लोग तो ये चाहते हैं कि उनका बच्चा अच्छी पढ़ाई करे और पढ़ाई करके नौकरी करे और घर परिवार अपना देखे।
जी। जी। जी।
तो कहीं ना कहीं हम लोग एक बहुत मिडिल क्लास फैमिली से, पिताजी हमारे इंटर कॉलेज में टीचर थे, मदर हमारी जूनियर हाई स्कूल में टीचर थी, तो उन लोगों की भी ये इच्छा थी कि मैं पढ़ लिख के कुछ नौकरी करूं, लेकिन ईश्वर को कुछ और मंजूर था, उसने किसी और रास्ते में मुझे लगा दिया।
जी।
हाँ, ये ज़रूर है कि जीवन में बहुत अच्छे लोगों से मुलाकात हुई और वो एक प्रेरणा के स्रोत बने।
जी। जी।
और निश्चित रूप से अगर पिताजी का, माताजी का, परिवार का साथ नहीं मिलता, पत्नी का साथ नहीं मिलता, तो आप इतने लंबे समय तक काम नहीं कर सकते।
जी। जी।
बेरोजगार होके आप ऐसे ही घूमते रहें और समाज सेवा के काम में लगे रहें, अगर इसमें फैमिली का सपोर्ट नहीं है तो फिर आप नहीं कर पाएंगे।
जी।
तो उन लोगों का आशीर्वाद रहा, उनका सहयोग रहा, इसलिए मैं इतने दूर दूर तक का सफ़र तय कर पाया।
संजय जी, कभी भी हमेशा ये होता है कि जब बच्चा कोई एक अलग लीक से हट के काम करता है, क्योंकि जैसे आपने बताया कि आपके पेरेंट्स टीचर्स थे टीचर्स थे, तो उनका ये होता है कि जब भी पेरेंट्स, जो बच्चा जब लीक से हट के काम करता है, क्योंकि एक अलग ही है, और क्योंकि हर जगह होता है ना जब काम करने जाता है इससे बेनिफिट क्या हो रहा है या जो भी होता है, तो उसको कन्विंस करने का थोड़ा सा, तो स्टार्टिंग में उनका क्या रिएक्शन था आपके पेरेंट्स का इसको लेके?
देखिए, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि इस देश में इस समय राजनीति को या समाज सेवा को एक मुनाफे का काम बना बता दिया गया या बना दिया गया।
जी।
उसके लिए बहुत सारे लोग जिम्मेदार भी हैं, मैं ऐसा नहीं कहूँगा, लेकिन अगर आप दिल से कुछ समाज के लिए करना चाहते हैं तो फिर उसमें तो आपको त्याग करना पड़ेगा, लाठियां खानी भी पड़ेंगी, जेल भी जाना पड़ेगा, आ, अपने पास से अपना श्रम, अपने अपना समय लगाना पड़ेगा।
जी। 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 जी।
तो घर वालों ने जब देखा कि भाई ये ठीक काम कर रहे हैं लोगों के लिए, हमेशा रात हो दिन हो लोगों की सेवा में जुटे रहते हैं, तो धीरे धीरे फैमिली ने भी सपोर्ट किया।
जी। जी। जी।
मेरे एक छोटे भाई हैं, यूएस में हैं, आ, वो भी, उन्होंने भी सपोर्ट किया।
जी।
तो सब एक तरीके से परिवार का समर्थन मिला तभी आप ये काम कर सकते हैं, वरना तो आ, मैंने आपको जैसा बताया कि बहुत मुश्किल होता है आ, कि आ, आप सब कुछ छोड़ के सेवा के काम में लग के काम कर सकें।
जी। जी, आपने बताया कि जैसे स्ट्रीट वेंडर्स के लिए भी आपने 16 साल तक आपने उनके हक के लिए लड़ाई लड़ी, तो उनका हक मतलब किस मुद्दे पे बातचीत थी कि
मैं आपको बताऊं कि इस देश में करोड़ों की संख्या में रेड़ी पटरी वाले लोग हैं, फुटपाथ के लोग, जिनकी रोज़ की ज़िंदगी सड़क के किनारे ठेला लगाने में, पान की दुकान लगाने में, सब्जियां बेचने में बीत जाती है। और उनकी जो कमाई होती है वो शायद बड़ी मुश्किल से अपने परिवार के लोगों का भरण पोषण कर पाते हैं, दो वक्त की रोटी का इंतजाम कर पाते हैं। घर में कोई बीमार हो जाए तो उनको या तो पत्नी का गहना बेचना पड़ता है या कहीं से उधार लेना पड़ता है। ये सब दुश्वारियां और तकलीफ़ें उनकी ज़िंदगी की हैं। लेकिन इन सब से ज़्यादा उनको उनके साथ ऐसा व्यवहार होता है प्रशासन का कि जैसे वो इस मुल्क के नागरिक ही नहीं है।
जी।
अगर एक आदमी पटरी के किनारे दुकान लगा के कुछ बेच रहा है तो वो कोई चोरी डकैती तो कर नहीं रहा है।
जी।
और धूप में किसको अच्छा लगता है कि 45 डिग्री टेम्परेचर में वो ठेला लगा के खड़ा रहे?
जी।
क्योंकि उसको अपने बेटे की भूख याद रहती है, क्योंकि उसको अपने पिता की तकलीफ, माँ की तकलीफ याद रहती है, इसलिए वो श्रम करता है, मेहनत करता है। अब उसको क्या करते हैं कि मारते हैं, पीटते हैं, भगा देते हैं, उससे पैसे वसूलते हैं। ये सारे दृश्य मैंने अपने आंखों के आगे देखा, तो मुझे लगा कि इन लोगों की लड़ाई लड़नी चाहिए। और बहुत लंबे समय तक उन लोगों के लिए लड़ाई लड़ी मैंने। जब भी वहाँ से उनको उजाड़ने या हटाने के लिए प्रशासन आता था, उनके सामने जाके हम लोग खड़े होते थे। इसके लिए कई बार मैं जेल भी गया, लाठियाँ भी खाई मैंने। तो ये अपने ही देश में एक बड़ा वर्ग ऐसा है जो कि प्रशासन की निगाह में उनको अतिक्रमणकारी कहते हैं, उनको उनको ऐसी हे दृष्टि से देखा जाता है कि जैसे वो इस मुल्क के नागरिक ही नहीं हैं। उनको लाठी मार के भगाना, उनको जेल में डाल देना, उनका सामान पलट देना, उनकी दुकान उजाड़ देना, तो ये सब चीज़ें मुझे बहुत विचलित करती थी, परेशान करती थी। इसलिए फिर उनका संगठन बनाया मैंने और बहुत अच्छे से हमने काम किया उसमें।
जी।
और काफ़ी लोगों की दुकानें प्रशासन से लड़के हम लोगों ने आवंटित कराई उसके लिए जगहें।
जी।
और ये काम रहा और उसमें कई लोगों को रोजगार मिला, अच्छे ढंग से वो काम कर पा रहे हैं अपना।
जी।
अब जब <laughs> यहाँ से दिल्ली की राजनीति में चला गया तो फिर उन लोगों को तकलीफ होती है।
जी,
कई बार उन लोगों को अभी अभी कुछ दिनों पहले उनको उजाड़ दिया।
जी।
इस देश में हम लोगों ने एक लंबी लड़ाई लड़ी, तो उसके बाद एक कानून बना आ, फेरी वालों के लिए, नेशनल फेरी पॉलिसी बनी और उसके बाद फिर वो एक्ट बना।
आज वेंडर्स के लिए एक एक्ट है इस देश के अंदर, वो कानूनी रूप से दुकान लगाने के हकदार हैं।
जी। जी।
उनको उजाड़ने से पहले आपको बाकायदा नोटिस देनी होती है, उनके पुनर्वास की व्यवस्था करनी होती है, कोई सुनने वाला नहीं उनकी।
जी।
मैं पार्लियामेंट की अर्बन डेवलपमेंट कमेटी का मेंबर हूँ। बार बार वेंडर्स के इशू पे बात होती है, रेडी पटरी वालों के मुद्दों पे बात होती है, कोई नहीं, रटा रटाया जवाब प्रशासन का है।
जी।
जब इस देश में एक्ट बन गया, वेंडर जोन बनाने होते हैं, वेंडर कमेटी बनानी होती है, उनको उस हिसाब से बसाना होता है, कुछ नहीं फॉलो होता।
जी। जी।
तो उनके लिए मैंने लड़ाई लड़ी और मुझे खुशी है इस बात की कि आज भी उनके लिए जितना हमसे बन सक रहा है वो कर रहे हैं।
जी। अभी आपने बात की थी अन्ना हज़ारे मूवमेंट की बात हो रही थी, जो 2011 में अन्ना हज़ारे मूवमेंट जो स्टार्ट हुआ था उसी से ही आप पार्टी का उदय हुआ था, लेकिन आज अन्ना हज़ारे अन्ना जी गायब हो चुके हैं, मतलब उनका साथ छूट गया।
देखिए, अन्ना जी एक सामाजिक आंदोलन से निकले हुए नेता थे और उन्होंने पूरे देश को जगाया, इसमें कोई संदेह नहीं है। उनके अनशन की बदौलत पूरा देश भ्रष्टाचार के खिलाफ खड़ा हुआ। मुझे आज भी वो दृश्य याद है कि जब अनशन का पहला दिन था तो कुछ लोग जंतर मंतर पे आए, दूसरा दिन हुआ तो हिंदुस्तान के कुछ राजधानियों में आंदोलन हुआ, तीसरा दिन हुआ तो हिंदुस्तान के सारे शहरों में आंदोलन हुआ, और चौथा पांचवा दिन आते आते पूरा हिंदुस्तान सड़कों पर उतर आया था अन्ना जी के आंदोलन में। तो ये उनके आंदोलन की ताकत थी। और फिर सरकार को ड्राफ्टिंग कमेटी बनानी पड़ी और भ्रष्टाचार के खिलाफ एक कानून बनाने की जो वकालत उन्होंने की थी उसकी शुरुआत हुई। निश्चित रूप से उनकी अपनी एक विचारधारा, एक सोच थी, उनका इस राष्ट्र के लिए बहुत बड़ा योगदान है। हाँ, वो राजनीति में आने से या राजनीतिक पार्टी बनाने से सहमत नहीं थे और हम लोगों को उस वक्त ऐसा लगा कि अगर आप इस मुल्क को आगे ले जाना चाहते हैं तो एक साफ़ सुथरी ईमानदार राजनीति की ज़रूरत है और उसके लिए arvind kejriwal जी ने पहल की और आज आप देख सकती हैं कि तीन बार वो दिल्ली के मुख्यमंत्री चुने गए और शिक्षा पे, स्वास्थ्य पे, बिजली पे, पानी पे अनुकरणीय काम करके उन्होंने दिखाया। आज दिल्ली के मोहल्ला क्लिनिक क्लिनिक की चर्चा अमेरिका के न्यूयॉर्क टाइम्स में होती है। आज दिल्ली के एजुकेशन मॉडल की चर्चा पूरी दुनिया में होती है। आज जो हमारा फ्री बिजली का मॉडल है, आज दूसरे स्टेट उसको अपनाने की बात कर रहे हैं। आज जो हमने महिलाओं को बस की फ्री यात्रा देने की घोषणा की, वो दूसरे राज्य उस पर सोचते हैं, विचार करते हैं कि कैसे इसको हम अपने स्टेट के अंदर लागू करें। तो मुझे लगता है राजनीति ईमानदार होगी और साफ सुथरी सोच की होगी तो उससे अल्टीमेटली जनता का ही फ़ायदा है, लोगों का ही फ़ायदा है। तो राजनीति में ईमानदार और अच्छे लोग आने चाहिए। इसकी पहल केजरीवाल जी ने की और उसकी सफलता उनको मिल रही है।
जी।
अच्छा, आप हमेशा अधिकतर कुछ ना कुछ नई एक्टिविटीज़ एंड मोर्चे और उन सब चीज़ों के लिए जाने जाते हैं कि अधिकतर आपने कई ऐसे चीज़ें स्टार्ट की हैं, उसमें कितना प्रतिशत मतलब आपको सफलता रही है कि आपको लगता है कि ऐसे अगर आप कोई भी मोर्चा लेके जाते हैं तो कितने प्रतिशत तक वो सफल रहता है? और
देखिए, इसमें बहुत सफलता मिलती है, बहुत सफलता मिलती है दो तरीके हैं या तो आप जुर्म को देखकर खामोश होकर बर्दाश्त करते रहिए और या फिर उसके खिलाफ आवाज़ उठाते रहिए तो मुझे लगता है, मुझे दिल से ऐसा लगता है कि अगर आप कहीं अत्याचार और अन्याय देख रहे हैं, कहीं आपके सामने जुल्म और जाति हो रही है, तो आप उसके लिए बाहर निकलिए और उसके खिलाफ बोलिए, आवाज़ उठाइए और इसका परिणाम आप कहीं और मत जाइए।
रहे हैं, जी। जी, जी। जी। जी।
पिछले दस महीने से aam aadmi party की सक्रियता Uttar Pradesh में बढ़ी है और इस दस महीने का परिणाम यह है कि पचासी सीटें हमारी जिला पंचायत में आई।
जी।
हम कांग्रेस से बड़ी पार्टी आज की तारीख में Uttar Pradesh में हो गए।
जी।
हमको 40 लाख मतदाताओं ने जिला पंचायत के चुनाव में वोट दिया। ये मामूली उपलब्धि नहीं है। 1600 कैंडिडेट्स हमारे उतरे जिला पंचायत के चुनाव में, लगभग 10 प्रतिशत वोट हमें जिला पंचायत के चुनाव में मिला पहले पंचायत के चुनाव में। तो मुझे लगता है कि ये एक बड़ी उपलब्धि है जो हम लोगों ने पिछले दिनों काम किया। हमारे कार्यकर्ताओं को लाठियां पड़ी, उनको जेल में डाला गया, महिला विंग के लोग, सी वाई एस एस के लोग, हमारे मेन पार्टी के लोग, हमारे यूथ विंग के लोग, सारे लोगों ने, S C S T wing के लोग, सब ने काम किया और उनकी मेहनत की बदौलत आज हम लोग यहाँ पर पहुँचे हैं। और Uttar Pradesh को एक साफ सुथरी राजनीति की ज़रूरत है। यहाँ पर जाति धर्म की राजनीति में पूरा प्रदेश उलझा हुआ है। कोई घटना होती है तो पहले पूछा जाता है, अच्छा बलात्कार किसका हुआ, किस जाति की थी, किस धर्म की थी, करने वाला किस जाति का था, किस धर्म का था। मतलब ऐसी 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 मानसिकता और ऐसे विचारों से प्रदेश तरक्की नहीं कर सकता है। आप मुझे बताइए, हमको स्कूल की ज़रूरत है, हमको अस्पताल की ज़रूरत है, और यहाँ भारतीय जनता पार्टी की रैलियों में पूछा जाता है तुम्हें शमशान चाहिए कि नहीं चाहिए, भाइयों बहनों शमशान चाहिए कि नहीं चाहिए। इससे क्या तरक्की होगी क्या? और दे दिया Uttar Pradesh को शमशान। आप देखिए इस पूरे कोरोना के समय में गांव-गांव में शमशान बन गया। तो मुल्क तरक्की करेगा, Uttar Pradesh तरक्की करेगा स्कूल और अस्पताल वाली विचारधारा से। Uttar Pradesh तरक्की तरक्की करेगा मुफ्त बिजली वाली विचारधारा से। Uttar Pradesh तरक्की करेगा नौजवानों को रोजगार देने से, हाथ को उनके काम देने से। Uttar Pradesh शमशान बनाने से तरक्की नहीं करेगा। शमशान बनाने की सोच रखने वालों को इस कोरोना काल में लोगों ने देख लिया, शमशान में मरे हुए व्यक्तियों को, उनके परिवार वालों को लकड़ियां नसीब नहीं हुई, उनको हिंदू रीति रिवाज के विपरीत अपनी लाशें दफनानी पड़ी। तो इसलिए आप आज हालत जो यूपी की है, मुझे लगता है कि aam aadmi party की जो विचारधारा और सोच है, ऐसी पार्टी यहाँ ज़रूरी है और इसीलिए हम लोगों को इतना समर्थन मिल रहा है।
जी, आपने जातिवाद के लिए बात किया, आपने जातिवाद के रिगार्डिंग भी कई चीज़ें कि एसटीएफ को स्पेशल ठाकुर फोर्स कहा जाता है, ये आपके स्टेटमेंट्स कुछ रहे हैं, और कि ठाकुरों को सम्मान दिया जाता है और ऐसा नहीं है, तो उस पर भी आपने बहुत सारी चीज़ें एक्टिविटीज़ की हुई हैं।
देखिए, ऐसा है कि आ, मैं ऐसा दिल से मानता हूँ कि जातिवाद किसी भी समाज के लिए बहुत बड़ा जहर है।
जी।
धर्म की राजनीति किसी भी समाज को सत्यानाश करने के लिए एक प्रमुख कारण है।
जी।
तो इसलिए वो आपके जाति से जुड़ा हुआ विषय है या आपकी जाति के खिलाफ जुड़ा हुआ विषय है, आपको खुल के बोलना चाहिए।
जी। जी।
तो मैंने जो बात कही वो कहीं हवा में नहीं कही, पूरे फैक्ट्स, एक एक फैक्ट्स मैंने सामने रखा कि ये सच्चाई है।
जी। जी।
अभी आप बांदा विश्वविद्यालय में देख लीजिए, भारतीय जनता पार्टी कहती है हमारा नारा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
जी।
और वहां एक जाति के 11 लोगों की भर्ती हुई 15 में से।
जी।
तो आप मुझे बताइए 15 में से 11 एक जाति के लोगों की भर्ती कैसे हो सकती है?
जी।
इस देश में रिजर्वेशन का आ, कानून है, संविधान में हमको आ, इस देश के अंदर S T, S C, O B C के लोगों को हक मिला है कि उनको रिजर्वेशन मिलेगा 50%।
जी।
अब 15 में 11 कैसे एक जाति के लोग हो सकते हैं?
जी।
50% आरक्षण उसमें होना चाहिए था। अब मान लीजिए उन्होंने आपने आ, किस प्रकार से भ्रष्टाचार करके या जिस भी कारण से आपने ये काम कर दिया, कोई भी आदमी कोर्ट में चला जाएगा, इन नौकरियों पर स्टे लग जाएगा।
जी।
उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती हुई Uttar Pradesh में, उसमें ओबीसी के आरक्षण के नियमों का पालन नहीं किया गया, अब उसके खिलाफ कोर्ट चले जाएंगे, स्टे हो जाएगा।
जी।
तो आप जानबूझ के ऐसे काम करते हैं जिससे भर्तियां लटकी रहें। चौदह चौदह भर्तियां Uttar Pradesh में हुई, उनके नाम पे लाखों लोगों के फॉर्म नौजवानों के भराए गए, लाखों फॉर्म भरवा के करोड़ों रुपए उनसे कमाए गए, सरकारी खजाने में करोड़ों रुपए जमा किया नौजवानों ने, और उन चौदह भर्तियों में से एक भी नियुक्ति आज तक नहीं हुई।
जी। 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 जी।
ग्राम विकास अधिकारी के बच्चे जो सेलेक्ट हुए थे, वो जब आते हैं कहते हैं साहब हमें नियुक्ति पत्र दे दीजिए, तो उनको लाठियों से पीट के आप भगवा देते हैं, उन पे मुकदमे लगा देते हैं, उनको राष्ट्रद्रोही बना देते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये एक विंडिक्टिव पॉलिटिक्स या प्रतिशोध की राजनीति ये अच्छी बात नहीं है।
जी।
दुर्भाग्य से जो भी पार्टी यहाँ पे सत्ता में आती है वो जातिवाद का खेल शुरू कर देते हैं वो लोग। इससे क्या फायदा है समाज का?
जी।
24 करोड़ लोगों की सरकार Uttar Pradesh में चाहिए, किसी एक जाति की सरकार बना के Uttar Pradesh का भला तो नहीं होने वाला है।
जी।
ये मेरा स्पष्ट तौर पे मानना है और इसको मैं खुलेआम कहता हूँ।
जी।
एक जाति का, एक धर्म का भला करके आप प्रदेश का भला कैसे कर सकते हैं? आप नफरत के बीज जरूर बोल सकते हैं, आप समाज को बांटने का काम जरूर कर सकते हैं। तो इसलिए अगर आप वास्तव में प्रदेश की भलाई चाहते हैं, अगर आप वास्तव में वसुधैव कुटुंबकम की भावना में विश्वास रखते हैं, हिंदू धर्म कहता है वसुधैव कुटुंबकम, पूरा विश्व हमारा परिवार है, और आप यहाँ जातियों के नाम पे झगड़ा लगा रहे हैं, धर्म के नाम पे झगड़ा लगा रहे हैं, तो इससे सबसे पहले यूपी को निकालना होगा, इससे बचाना। ये एक बीमारी है, इस बीमारी से निकल। और इस बीमारी की वजह से होता क्या है, आपको उलझा दिया जाति में, आपको उलझा दिया धर्म में, आपको उलझा दिया क्षेत्र में, आपको उलझा दिया भाषा में, और खुद अपना बंदर बांट कर रहे हैं, रुपया कमा रहे हैं। बड़ा मुद्दा यह है कि 800 का ऑक्सीमीटर 5000 में क्यों खरीदा गया? बड़ा मुद्दा यह है कि 1600 का थर्मोमीटर 13000 में क्यों खरीदा गया? बड़ा मुद्दा यह है कि इस कोरोना की महामारी में 12000 का ऑक्सीजन सिलेंडर 55000 में क्यों खरीदा गया? पीपी किट में घोटाला क्यों हुआ? शिक्षकों की भर्ती में घोटाला, बड़ा मुद्दा यह है। लेकिन उस पर बात न होने पाए, इसलिए एक जहर की पुड़िया रोज पकड़ा दी जाती है कि लो अपना इसको पी लो और मस्त रहो। तो इस जातिवाद और धर्मवाद के जहर से यूपी की जनता को हम लोगों को निकालना होगा और अपने मुद्दों की बात करनी पड़ेगी। हमारे नौजवानों को रोजगार दो, Uttar Pradesh में इंडस्ट्रीज लगाओ, Uttar Pradesh को विकास के रास्ते पे ले जाओ, सड़कें बनाओ, अस्पताल बनाओ, स्कूल बनाओ, यहाँ की तरक्की करो। आप देखिए Uttar Pradesh के स्कूलों में गाय और भैंस बांधी जाती है, सुअर बांधे वहां घूम रहे होते हैं। Uttar Pradesh के अस्पतालों में आपको बहुत सारे, आप लोग टीवी चैनल पे भी चलाते हैं, कुत्ते बैठे हुए हैं महिला सर्जिकल वार्ड में। तो डॉक्टर की कुर्सी पे हरदोई में मैं देख रहा था एक वीडियो, डॉक्टर की कुर्सी पे कुत्ता बैठा हुआ था। तो आप बताइए प्रदेश की हालत ये है और यहाँ बड़बोलापन, दुनिया भर की बातें। हमारे मुख्यमंत्री जी को देख लीजिए आप, पंद्रह दिन से कोई सरकार चल रही है यूपी में, क्या चल रहा है? ये उनसे नाराज, वो उनसे खुश, वो उनसे, इससे हमें क्या लेना देना भाई?
जी, जी, जी।
मोदी जी के, योगी जी के झगड़े से यूपी का क्या लेना देना है? लोगों को अपना काम चाहिए। कोरोना में जो लोगों का रोजगार गया है, रोजगार चाहिए। जो बच्चे अनाथ हुए हैं उनका भरण पोषण कैसे होगा, इसकी योजना चाहिए। यूपी में इस कोरोना ने जो तबाही की है उससे कैसे लोगों को निकालोगे, उनके घाव पे कैसे मरहम रखोगे, इसकी चिंता नहीं है। हमारे मुख्यमंत्री जी, देश के सबसे बड़े सूबे के मुख्यमंत्री, सुबह जो है कहीं घुटना टेकते हैं, फिर शाम को कहीं, फिर अमित शाह, फिर नड्डा, फिर मोदी, फिर बीएल संतोष, इसी में लगे हुए हैं।
जी।
तो मुझे लगता है कि आज एक साफ सुथरी विजन की पार्टी चाहिए और साफ सुथरी विजन की राजनीति चाहिए जिसमें 24 करोड़ उत्तर प्रदेश वासियों का भला हो सके।
जी।
ऐसी सोच होनी चाहिए।
जी।
इसलिए जहां कहीं भी जातिवाद दिखे, मैं एक उत्तर प्रदेश का नागरिक होने के नाते इस, इस बात को अपना धर्म समझता हूं कि मैं उसके खिलाफ बोलूंगा। वो मेरा सगा भाई भी क्यों ना हो तो मैं उसके खिलाफ बोलूंगा।
जी। विकास के लिए अभी आप बात कर रहे हैं कि विकास वगैरह होना चाहिए, लेकिन मौजूदा सरकार तो ये दिखाती है कि हम सड़क पे, सड़कों पे काम हो चुका है, बिजली पे हो चुका है, गन्ना किसानों के लिए वो बोलते हैं कि गन्ना का इंडस्ट्रियल हमारा काफ़ी मजबूत हुआ है, जो वो आंकड़े की इन्वेस्टर समिट के थ्रू हमारा जो इंडस्ट्री जो है वो बहुत अच्छी मजबूत हो चुकी है और बहुत सारे हाईवेज़ और ये सब भी बनवाए जा रहे हैं विकास कार्य। तो वो लोग तो इसी तरीके से दिखाते हैं कि सब कुछ कि हाँ हो
देखिए, कहने और करने में बहुत फर्क होता है।
जी।
इन्वेस्टर समिट हुई थी जिसकी चर्चा आप कर रही हैं, उस इन्वेस्टर समिट में जितना पैसा खर्च हुआ उसके आयोजन में उतना भी इन्वेस्टमेंट उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ।
जी। जी।
आंकड़े निकाल कर देख लीजिए।
जी।
कागज में लाखों करोड़ रुपए का एमओयू साइन किया गया, लाखों करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट दिखाया गया कागजों में, लेकिन जमीन पर कितनी इंडस्ट्री लगी आप मुझे बता दीजिए।
जी। जी। जी।
जमीन पर कितने उद्योग लगे, कितनी नौकरियां, कितना रोजगार लोगों को मिला।
जी।
तो आंकड़ों में आप कोई भी बाजीगरी कर सकते हैं।
जी।
मैं कहता रहा हूं आपसे, इन्वेस्टर समिट में जितना खर्च हुआ उसका आंकड़ा निकाल लीजिए, उतना भी इन्वेस्टमेंट उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ।
जी। जी।
आप विकास की बात कर रही हैं, चार काम योगी जी के बता दीजिए जो उनकी सरकार बनने के बाद साढ़े चार साल में उन्होंने किया हो।
जी। जी।
फीता काटते हुए फिर रहे हैं खाली।
जी।
तो मुझे लगता है कि ये आ, खाली बड़े बड़े दावे करने से कुछ नहीं होगा, काम आपको करके दिखाना होगा।
जी।
हमारे शिक्षा मंत्री आए मनीष सिसोदिया जी, वो स्कूल देखना चाह रहे थे, हम लोगों को गिरफ्तार करवा के रोक लिया गया, बोले स्कूल नहीं देख सकते।
जी। जी। जी।
बताइए, उत्तर प्रदेश की जनता के टैक्स पेयर्स के, उत्तर प्रदेश की जनता के टैक्स के पैसे से बना हुआ स्कूल हम लोग नहीं देख सकते।
जी। जी।
हमारे बच्चे किस स्कूल में पढ़ते हैं ये उत्तर प्रदेश में आप नहीं देख सकते, ये अपराध है, आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
जी।
किस अस्पताल में हमारे लोगों का इलाज होता है जो हमारे टैक्स के पैसे से बना है वो हम नहीं देख सकते।
जी।
उसकी बदहाली का मुद्दा आप उठा देंगे तो आप पे देश चौदह मुकदमे मेरे ऊपर कर दिया बाबा जी ने, चौदह चौदह मुकदमे, राष्ट्रद्रोह लगा दिया मेरे ऊपर, मेरी पार्टी का दफ्तर बंद करा दिया।
जी। जी, जी। जी।
अभी कोरोना काल में आप सोचिए इनकी मानसिकता किस प्रकार की है। इस कोरोना काल में हमारे जो ऑक्सीजन युक्त ऑटो चल रहे थे उसको इन्होंने गिरफ्तार करा के अब अभी तक वो ऑटो बंद पड़ा हुआ है।
जी।
आप कल्पना कर सकती हैं एक प्रदेश के मुख्यमंत्री को इतनी फुर्सत है कि वो ऑक्सीजन का मुफ्त ऑक्सीजन युक्त ऑटो जो चल रही है उसको बंद करा रहा है।
जी।
इस काम में इनकी व्यस्तता लगी हुई है।
जी।
तो आप यहाँ कुछ बोल नहीं सकते, कह नहीं सकते। लोकतंत्र में अपोजिशन की अपनी एक भूमिका है, आप सरकार की कोई आलोचना नहीं कर सकते।
जी।
तो इसलिए विकास के जो इनके दावे हैं, बारह हजार करोड़ रुपए गन्ना किसानों का बाकी है।
जी।
आप गन्ना किसानों की बात कर रही हैं, चार साढ़े चार साल में एक रुपए भी योगी जी की सरकार ने गन्ने का मूल्य नहीं बढ़ाया।
जी।
धान की खरीद में, गेहूं की खरीद में आप हालत देखती हैं क्या होता है मंडियों में।
जी।
कागज पे दो करोड़ रुपए की खरीद हो, हो गई और पता चला अनाज ना कहीं बिका ना कहीं खरीदा गया।
जी। जी।
ऐसे हो रहा है।
जी।
खुले आसमान के नी, नीचे अनाज सड़ते रहते हैं।
जी।
तो इसलिए इनके इनके विकास के दावों में और सच्चाई में बहुत जमीन आसमान का फर्क है।
जी। अच्छा, आपने अभी आपने एक कुछ केस की बात की कि चौदह केस आपके ऊपर, आपके पास आपके पहले भी एक बार हुआ था जो आपने ब्राह्मणों एंड दलितों की रिगार्डिंग आपने एक आवाज़ उठाई थी, तो उसमें भी तीन महीने में आपके तेरह केस ठोके गए थे। तो हाँ, हाँ, तो,
चौदह ही वही तो मैं बता रहा हूँ। उस, उसी में आप यूपी में किसी माफिया पे तीन महीने में चौदह केस नहीं हुए, मेरे ऊपर तीन महीने में चौदह केस हुए।
जी जी।
उसमें फिर मेरे ऊपर राष्ट्रद्रोह लगा दिया।
जी।
अच्छा, मैं अगर ये बात कहता हूँ कि भाई पाँच सौ ब्राह्मणों की हत्याएं हुई तो ये तो आंकड़े हैं ना।
जी, जी।
मैं अगर कहता हूं कि बारहवीं में पढ़ने वाले लड़के प्रभात मिश्रा की हत्या क्यों हुई, जिसके खिलाफ एक एक मुकदमा भी नहीं था, एक सौ इक्यावन का भी कोई मुकदमा नहीं था, तो इसमें कोई गलत बात है क्या?
जी,
तो जो सामने दिख रहा है उस पर अगर मैं ये कहूं कि भाई एक दलित की बेटी के साथ हाथरस में बलात्कार होता है, हत्या होती है, रात में उसको दो बजे जला दिया जाता है जबरन एक गरीब की बेटी को, और उस मामले में मैं वहाँ पे गया तो मेरे ऊपर स्याही फिंकवाई गई, कालिक फिंकवा रहे हो आप तो आप बताइए ये कहाँ से कोई गुनाह और गलती है?
जी, जी।
आज यूपी के अंदर आज़ादी के तिहत्तर साल के बाद एक दलित घोड़ी पे बैठ के शादी नहीं कर सकता, आज इस हालत में हम लोग रह रहे हैं।
जी। जी।
आप बताइए मुझे, मटके से पानी पी लिया दलितों ने, यही घटना है बुंदेलखंड की, उनको पीट पीट के मार, मारा गया बुरी तरीके से।
जी।
तो तिहत्तर साल की आज़ादी के बाद अगर हमें ये झेलना और देखना पड़ रहा है तो इसके खिलाफ तो बोलना चाहिए, हर इंसान को बोलना चाहिए, हर संवेदनशील व्यक्ति को बोलना चाहिए और इसमें कोई जातिवाद नहीं है इसमें एक सच है जो आपको रखना चाहिए।
जी, जी। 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 जी।
सरकार किसी की भी हो, कोई भी हो, लोकतंत्र में निरंकुश राजा नहीं बन सकता है कोई।
जी। जी।
हमने अपने वोट दे के सरकार को बनाया है, इस देश की जनता ने सरकार को चुना है, किसी को विपक्ष में रहने के लिए कहा है, किसी को सत्ता में रहने के लिए कहा है।
जी। जी। जी।
तो लोकतंत्र में जितनी बड़ी भूमिका सत्ता पक्ष की है, उतनी ही बड़ी भूमिका विपक्ष की है।
जी।
आप तानाशाह बन के काम नहीं कर सकते हैं।
जी।
तो यहाँ आप बताइए, खुशी दुबे
जी,
उसके लिए उस समय के एसएसपी ने कानपुर में कहा कि साहब ये निर्दोष है और इसको छोड़ दिया जाएगा। ग्यारह महीने हो गए उसको, दो बार खून की उल्टियां हो चुकी, हॉस्पिटल में एडमिट हो चुकी। अमर दुबे से दो दिन पहले उसकी शादी हुई थी, किस अपराध में आपने जेल में रखा है उसको? अमर दुबे की माँ किस अपराध में आपने उसको जेल में रखा है, क्षमा दुबे को? हीरू दुबे की माँ किस अपराध में आपने जेल में रखा है, शांति दुबे को? विकास दुबे के यहाँ एक नौकरानी काम करती थी और उसके दो बच्चे, रेखा अग्निहोत्री सात साल की उसकी बेटी, ढाई साल का उसका बेटा, उसको उठा के जेल में डाल दिया। आप बताइए क्या अपराध है उसका? कोर्ट के हस्तक्षेप से सात साल की उसकी बच्ची को मौसी के पास रखा गया, ढाई साल का उसका बेटा अभी भी दस महीने से जेल में पड़ा हुआ है। आप बताइए वो बच्चा बड़ा होगा तो आदित्यनाथ जी से क्या सवाल करेगा, मैं किस अपराध में जेल में था? तो ये हो रहा है Uttar Pradesh में। तो प्रतिशोध और नफरत की राजनीति पर अगर आप टारगेट करेंगे लोगों को, जेल में डालेंगे, सड़ाएंगे उनको, ये ठीक बात नहीं है। और इसके खिलाफ मैं फिर दोहरा रहा हूं, हर संवेदनशील व्यक्ति को आवाज उठानी चाहिए। आपके घर में भी अगर नफरत फैलाने का काम कोई कर रहा है, वहां उसका विरोध कीजिए, वरना समाज बचेगा नहीं। आज टीवी आ, में जो बहसें होती हैं उसका स्तर आप देखिए, शाम से लेकर रात तक किस तरह की बहस चलाई जाती है, उससे लोगों का मन और दिमाग और उनकी मानसिकता वो दूषित की जा रही है। तो ये ये स्थितियां हैं कुल मिला के।
अच्छा, और ये है कि आपने एक राम मंदिर को लेके भी कुछ सवाल उठाए थे।
हाँ, राम मंदिर को लेकर मैंने सवाल उठाया था, आज फिर दोहरा दे रहा हूँ आपको। भारतीय जनता पार्टी ने जब जब महामहिम राष्ट्रपति जी को देश का राष्ट्रपति बनाया, आदरणीय रामनाथ कोविंद जी को, तो क्या ढिंढोरा पीटा, एक दलित को राष्ट्रपति बनाया, एक दलित को राष्ट्रपति बनाया। हर शब्द में उन्होंने बोला इस बात को, दलित को राष्ट्रपति बनाया। तो अपने वोट की राजनीति के चक्कर में आप एक दलित को राष्ट्रपति बना सकते हैं, लेकिन जब राम मंदिर का निर्माण का भूमि पूजन आप करने जा रहे हैं, उस भूमि पूजन में आप महामहिम राष्ट्रपति को नहीं बुलाते हैं। और मैंने सवाल इसलिए पूछा था कि भाई जब प्रधानमंत्री जी आए, उनके साथ मुख्यमंत्री जी आए, मुख्यमंत्री जी आए तो प्रदेश की राज्यपाल आई, तो मुख्यमंत्री के साथ प्रदेश की राज्यपाल आ सकती हैं, तो प्रधानमंत्री के साथ देश के राष्ट्रपति क्यों नहीं आ सकते?
जी।
इसका मतलब आप अपनी मानसिकता से दलित विरोधी हैं, इसलिए मैंने ये बात कही थी।
जी। जी।
आप बताइए, संविधान के सबसे बड़े रक्षक देश के राष्ट्रपति हैं।
जी।
आपने अपना मोदी महल और नई ये पार्लियामेंट आप बनवा रहे हैं, उसके शिलान्यास में भी आप राष्ट्रपति जी को नहीं बुलाते हैं।
जी।
तो 24 घंटे अगर भारतीय जनता पार्टी इसी मानसिकता में जिएगी कि हमें दलितों के खिलाफ नफरत फैलाना है, हमें मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाना है, हमें पिछड़ों के खिलाफ नफरत फैलाना है, तो इससे तो समाज आगे नहीं बढ़ेगा।
जी। जी।
इनको एक्सपोज करना पड़ेगा, इनकी असलियत लोगों के सामने लानी पड़ेगी और वही काम मैं बार बार करता हूं और आगे भी करूंगा।
जी। अच्छा, अब जो आने वाले जो 2022 में जो आने वाला विधानसभा चुनाव है उसमें आपको एक आपको एक उम्मीदवार निर्धारित किया गया है, आपको उसके लिए चुना गया है, तो उसमें आपकी क्या दावेदारी रहेगी? जैसे आप ये है कि अगर आप पार्टी आती है तो हम दिल्ली मॉडल पे काम करेंगे, तो किस तरीके से दिल्ली मॉडल पे मतलब कैसे काम करेंगे?
देखिए, मुझे एक प्रभारी के तौर पे Uttar Pradesh में पार्टी की जिम्मेदारी दी गई है और मैं संगठन बनाने का काम, साथियों के साथ संघर्ष करने का काम लगातार कर रहा हूँ।
जी। जी।
और अभी विधानसभाओं में हम लोग प्रभारी बनाने जा रहे हैं कुछ ही दिनों में।
जी।
जो हमारा प्रमुख रूप से एजेंडा है, दिल्ली का जो मॉडल है उसको यूपी में लाना है।
जी। जी।
और उसमें मुफ्त बिजली की बात है, उसमें जो बकाया है बिजली का उसको माफ़ करने की बात है, उसमें बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता देने की बात है, उसमें बेरोजगारों को नौकरियां देने की बात है।
जी। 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 जी।
आज Uttar Pradesh में इतने लोग हमसे सवाल पूछते हैं, कहते साहब दिल्ली छोटा राज्य है, तो भाई दिल्ली छोटा राज्य है तो वहाँ का बजट भी छोटा है।
जी। जी। जी।
लोग हमसे कहते हैं वहाँ आप फ्री बिजली दे सकते हैं, यहाँ नहीं दे सकते।
जी।
तो मैंने समझाया, मैंने कहा भाई दिल्ली छोटा राज्य है, वहाँ का बजट है साठ हजार करोड़ रुपए, Uttar Pradesh का बजट है साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपए, तो यहाँ का बजट लगभग दस गुना ज्यादा है।
जी। जी। दस गुना ज्यादा।
आप सारे वो काम जो दिल्ली में हमने किया है वो यूपी में भी कर सकते हो आप।
जी।
मनसा होनी चाहिए, इच्छा शक्ति होनी चाहिए।
जी। जी।
अगर Uttar Pradesh का मंत्री अपने भाई का ईडब्ल्यूएस का कोटा बना के गरीब सवर्ण के हक की नौकरी मारेगा तो Uttar Pradesh तरक्की नहीं कर सकता।
जी। जी। जी।
अगर वो अपने नाम पे अनाप शनाप प्रॉपर्टी बनाएगा और करोड़ों रुपए की संपत्ति बनाएगा तो Uttar Pradesh की तरक्की नहीं हो सकती।
जी। जी। जी।
योजना के लिए पैसे की कमी नहीं है, योजनाएं भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जा रही है।
जी। जी।
स्कूल के लिए, अस्पताल के लिए, मिड डे मील के लिए बहुत पैसा है सरकार के पास, वो जाता कहाँ है ये तो देखिए आप।
जी। जी।
हमारे बच्चों के लिए स्वेटर का पैसा जो आता है, जो जूते का पैसा आता है, जो बस्ते का पैसा आता है, जो किताबों का पैसा आता है, जो स्कूल की बिल्डिंग बनाने का पैसा आता है, वो पैसा जाता है मंत्री के भ्रष्टाचार में।
जी। जी।
इसलिए हमारे बच्चों को जूता नहीं मिल पाता, स्वेटर नहीं मिल पाता, उनको मिड डे मील में नमक रोटी खानी पड़ती है और आप जैसे पत्रकार अगर उसकी खबर करते हैं तो आप पे मुकदमा हो जाता है।
जी।
ये Uttar Pradesh की सच्चाई है।
जी।
तो इसलिए अगर हमको हमारा हक चाहिए तो सच बोलने की शुरुआत जहां से भी हो सके करनी पड़ेगी।
जी।
प्रदेश के पास संसाधन की कमी नहीं है, प्रदेश के पास बजट की कमी नहीं है।
जी। जी।
उत्तर प्रदेश एक समृद्ध विकसित राज्य है और आगे इसको और तरक्की दी जा सकती है और आगे बढ़ाया जा सकता है। इसको तो इसको तो ज़बरदस्ती बेईमानी और भ्रष्टाचार कर करके पीछे धकेला गया है।
जी।
तो अब मुझे लगता है इस प्रदेश के नौजवानों को ये बात समझनी पड़ेगी सबसे ज़्यादा कि आपको जाति और धर्म के नफरत में झोंक कर ये पार्टियां कर क्या रही हैं, आपका भला कर रही हैं या आपको लगातार पीछे धकेल रही हैं, आपको बेरोजगारी के दलदल में डाल रही हैं, आपको आपको मुसीबतों और दुश्वारियों में डाल रही हैं।
जी। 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 जी।
ये सोचना पड़ेगा।
तो संजय जी, आपको लगता है कि जिस जितने भी आपने मोर्चे निकाले हैं भ्रष्टाचार के लिए, बेरोज़गारी के लिए और लोगों के लोगों के रिगार्डिंग जो भी आपने आंदोलन वगैरह किए हैं, पढ़ाई को लेकर, विकास को लेकर, बहुत सारी चीज़ें आपने की हैं, जातिवाद को लेकर, तो आने वाले 2022 में विधानसभा चुनाव में आप आ, है कि मतलब हम आप पार्टी इस बार अपना आ, नाम करेगी?
हाँ, हम लोग उम्मीदवार उतारेंगे और मुझे लगता है कि जितना अच्छा समर्थन इस पंचायत चुनाव में मिला है, इससे बेहतरीन और अच्छा प्रदर्शन हम विधानसभा के चुनाव में करेंगे 2022 में।
जी। जी।
और देखिए, हमारे पास कुछ नहीं है, सब कुछ प्रदेश की जनता को तय करना है।
जी।
उनका समर्थन और सहयोग मिलेगा तो हम लोग चुनाव जीतेंगे।
जी। जी।
उनका समर्थन और सहयोग मिलेगा तो हमारी पार्टी मजबूत होगी, आगे जाएगी।
जी।
तो इसलिए हम तो अपनी बात कहेंगे लोगों से कि हम ये करना चाहते हैं, ये करने के लिए आए हैं।
जी। जी।
और जब हम तेरह में चुनाव लड़ रहे थे तब भी हमारे पास पैसे नहीं थे, आज भी हम जब यूपी में चुनाव लड़ रहे हैं हमारे पास कोई पैसे नहीं है।
जी।
हम हम लोगों के सहयोग से इस राजनीति को आगे बढ़ाना चाहते हैं।
जी।
हम जनता की भागीदारी साफ सुथरी ईमानदार राजनीति में चाहते हैं।
जी।
तो उसके लिए हम हाथ जोड़ के लोगों से अपील करते हैं, विनती करते हैं कि आइए मिलकर एक नया उत्तर प्रदेश जो भ्रष्टाचार मुक्त हो, एक नया उत्तर प्रदेश जो बेरोजगारी से मुक्त हो, एक नया उत्तर प्रदेश जहां पर नफरत की बुनियाद पे समाज को बनाने की कोशिश ना की जाए, एक नया उत्तर प्रदेश जहां पर आपसे जाति और धर्म के नाम पर भेदभाव ना किया जाए, ऐसा उत्तर प्रदेश बनाने का हम लोग प्रयास करें जहां पर हम अपने बच्चों की शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, पानी, बिजली, बुनियादी सवालों पर सोच सकें और काम कर सकें।
जी। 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 अंत में संजय जी, मैं चाहूँगी कि हमारे prime tv के व्यूअर्स को एक मैसेज आप दें।
मैं prime tv के सभी दर्शकों को नमस्कार करता हूं और मैं आप सबसे एक ही निवेदन करूंगा कि जहां कहीं भी आप हैं, कम से कम समाज में जो कुछ भी बुरा चल रहा है, आपके आसपास कहीं कुछ अगर गलत हो रहा है तो उसके लिए आवाज़ उठाइए।
अगर हम लोग चुप रहेंगे तो शायद आने वाले दिनों में परिस्थितियां हमारे और खिलाफ जाएंगी। समर शेष है नहीं पाप का भागी केवल व्याध, जो तटस्थ हैं समय लिखेगा उनका भी अपराध। तो हमें तटस्थ नहीं बैठना है, हमें खामोश नहीं बैठना है। आज जो प्रदेश की हालत है इसमें हमको अपनी भूमिका निभानी है और इस प्रदेश को एक विकसित, एक मजबूत प्रदेश बनाने के लिए काम करना है। धन्यवाद।
Thank you so much sir. आज के prime tv के शो Shakhsiyat में हमने बात की Rajya Sabha सांसद sanjay singh जी से, जिन्होंने अपने जीवन काल के बारे में हमें काफ़ी कुछ बताया। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नई Shakhsiyat के साथ में। तब तक आप देखते रहिए prime tv.